ये वीडियो में हम बात करने वाले हैं मल्टीवेरिएट या फिर Bivariate Probability Distribution, जिसको हम Joint Probability Distribution भी बोल सकते हैं। ठीक है, तो वन वेरिएबल के लिए प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन या क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन क्या है वो आ, हमें पता है, है ना। और जिसको नहीं पता है वो आ, एक वीडियो और मैंने बना के रखा है, वो देख सकता है, है ना। वन वेरिएबल के लिए probability distribution and cumulative distribution function क्या है वो पूरा डेप्थ में डिस्कशन किया हुआ है, तो वो आप रेफर कर सकते हो। अब हम आगे आ, देख रहे हैं टू वेरिएबल के लिए। ठीक है, तो जैसे वन वेरिएबल में आ, दो मेन टाइप्स थी, वैसे ही मल्टी वेरिएबल या Joint वेरिएबल या फिर जस्ट हम यहाँ देखने वाले हैं टू वेरिएबल में भी दो टाइप्स है रैंडम वेरिएबल की। कौन कौन सी याद होगी शायद आप लोगों को, कंटिन्यूस एंड डिस्क्रीट, है ना। Discrete random variable and second one is continuous random variable, और आराम से हम उसको आइडेंटिफाई भी कर सकते हैं। ओके, अब यहाँ क्या क्या हम देख सकते हैं। अब डिस्क्रीट है तो यहाँ टेबल बना सकते हैं, बट यहाँ टेबल बनेगा वो टू डायमेंशनल टेबल होगा। ठीक है, अब टू डायमेंशनल का मतलब क्या होगा, एक सैंपल पीस यहाँ ड्रॉ कर रहा हूँ। मान लेते हैं हमारे पास टू वेरिएबल है X and Y, just two variable की बात कर रहे हैं इसलिए एक्स एंड वाई, तो टू डायमेंशनल टेबल फिर ऐसे बनेगा। ठीक है, हाँ, यहाँ एक्स की सर्टेन वैल्यूज होगी, for example X zero, X one, X two, X three, और यहाँ वाई की सर्टेन वैल्यूज होगी Y zero, Y one, Y two, और यहाँ रिस्पेक्टिव प्रोबेबिलिटीज दी होगी। ठीक है, और यहाँ जो प्रोबेबिलिटी है उसको जनरली हम P of X I Y I बोलेंगे, P of X I Y I, या फिर उसको F of X I Y I भी बोल सकते हैं, F of X I Y I. ठीक है, अब वाई आई आई डिफरेंट भी हो सकता है, इसलिए मैं एक्स आई वाई जे कर देता हूँ, I N जे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इसकी बात करूँ या कोई डिफरेंट कॉम्बिनेशन ले लेता हूँ, मान लेते हैं इसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ क्या आएगा, क्वेश्चन मार्क, तो यहाँ एक्स टू वाई वन होगा, समझ में आ रहा है। ये जो डेटा है क्वेश्चन मार्क वो क्या होगा, मैं जस्ट इंडिकेट कर देता हूँ, वो होगी probability of X two Y one, X two Y one या फिर F of X two Y one, समझ रहे हो, ठीक है। तो यहाँ जितने भी सेल्स आपको दिखाई दे रहे हैं सबकी प्रोबेबिलिटी, वो किसकी प्रोबेबिलिटी है, वो एक्स का डेटा आपको यहाँ से कलेक्ट करना होगा, वाई का डेटा यहाँ से कलेक्ट करना होगा। तो ये टेबल में से डेटा सारा आप कलेक्ट कर सकते हो, आइडेंटिफाई कर सकते हो, ठीक है। बट यस, ये जो टेबल है उसको हम बोलते हैं probability distribution for two variable या Joint मास फंक्शन, क्योंकि डिस्क्रीट को हम मास बोलते हैं, ठीक है। तो इसको हम Joint मास फंक्शन भी बोल सकते हैं, joint mass function, okay okay. अब मैं यहाँ डिफरेंस के हिसाब से देखना चाहता हूँ, इसलिए यहाँ मैं पार्टीशंस कर देता हूँ, ओके। अब यहाँ क्या होगा कंटिन्यूस में, अब कंटिन्यूस में भी अगेन एक्स एंड वाई होगा, बट उसकी कुछ ना कुछ रेंज होगी हमारे पास। टेबल तो बना नहीं सकते क्योंकि इनफाइनाइटली मैनी वैल्यूज होगी। सो मान लो यहाँ a less or equal to x less or equal to b and c less or equal to y less or equal to d। अब उसकी रेंज क्या है वो तो आपको एग्जाम्पल में दी होगी, और नहीं दी है तो आप by default minus infinite to infinite लिख सकते हैं। If given तो हम जो भी रेंज दी है वो कंसिडर करेंगे, and if not given then हम minus infinite less or equal to x less or equal to infinite and minus infinite less or equal to y less or equal to infinite लेंगे। सो, अभी हम थियोरेटिकली सारी फार्मूलाज ऑब्जर्व करेंगे तो ऑब्वियसली हम ये कैटेगरी फॉलो करेंगे, बट जब आप एग्जाम्पल करोगे तब कोई ना कोई फिक्स रेंज हो सकती है तो उसको फॉलो करना है। और ज़रूरी नहीं है कि दोनों बाउंड्री दी होगी, हो सकता है जस्ट ऐसा लिखा होगा X less और equal to, sorry A is less और इक्वल टू एक्स, या X is greater than और इक्वल टू ए, ठीक है। इसका मतलब मिनिमम बाउंड्री है हमारे पास ए, ए से स्टार्ट होगा और जाएगा इनफाइनाइट तक, लोअर बाउंड दे देंगे, ठीक है। ओके, सिमिलरली वाई में भी कुछ ना कुछ दिया होगा। तो बेस्ट तरीका ये है कि आप उसको लाइन के फॉर्म में ऑब्जर्व करो, है ना। वो कैसे करना है वो अभी मैं डिस्कशन करने वाला हूँ आगे। ओके, ठीक है। हाँ, अब डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल है तो उसको हम बोलेंगे Joint मास फंक्शन, और अगर कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल है तो हम बोलेंगे उसको joint density function. Yes, joint density function, ठीक है। ओके, सो डेंसिटी का मतलब ही हो जाता है कंटिन्यूअस और मास का मतलब ही हो जाता है डिस्क्रीट। ओके, अब हम प्रॉपर्टी की, प्रॉपर्टी की बात करें तो वन वेरिएबल में जैसे कि आप लोगों को पता होगा, टेबल का, जब ये वन वेरिएबल में ऐसा टेबल होता है, ठीक है ना। हाँ, जस्ट यहाँ एक्स की वैल्यूज़ होगी और यहाँ प्रोबेबिलिटीज़ की वैल्यू होगी, बट यस ये प्रोबेबिलिटीज़ का सारा एडिशन क्या हो जाता है, वन, एडिशन वन हो जाता है। अ, जिसको नहीं पता है वो आप, अ, वन वेरिएबल वाला डेप्थ में डिस्कशन किया है वो देख लेना, ठीक है, क्योंकि वो प्रॉपर्टी है प्रोबेबिलिटीज़ की। बट यहाँ, यहाँ भी सेम प्रॉपर्टी हम अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि टोटल, ये टेबल का टोटल वन ही होगा। बट कंफ्यूजन यहाँ है कि ये टेबल तो टू डी है, तो फिर हम उसका टोटल कैसे करेंगे, सारी की सारी वैल्यू कवर करनी है, है ना। तो ऐसे ही रैंडमली जाएंगे तो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है, इसीलिए हम यहाँ एक और कॉन्सेप्ट्स, अ, थ्रू डिस्कशन करने वाले हैं, देखने वाले हैं, वो है मार्जिनल, ठीक है। अब वो कंसेप्ट क्या है, वो, अ, जैसे कि मान लो हम चेस प्ले कर रहे हैं, अब बहुत सारे लोगों को पता होगा, बट जिसको नहीं, अ, खेलना आता है उसको ये तो पता होगा गेम के बारे में थोड़ा बहुत, है ना। तो मान लेते हैं हमारा चेस बोर्ड है ये जो है वो, ठीक है। अब उसमें बहुत सारे प्लेयर्स होते हैं, उसमें से जो एलिफेंट है उसमें उसका मूवमेंट कैसे होता है वो भी आप लोगों को शायद पता ही होगा, है ना। ऐसे मूवमेंट होता है, है ना, एडिशन के फॉर्म में, अ, कहीं भी जा सकता है, बट वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल ही उसकी मूवमेंट, अ, रहती है, ठीक है। तो यहाँ भी मान लो कि ये जो डॉट्स दिखाई दे रहे हैं वो सारे डॉट्स हमें कवर करने हैं, बट मोमेंट हमारी कौन सी रहेगी, या तो वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल। बट हमारा टारगेट क्या है, यहाँ टारगेट है ये टोटल में जस्ट इसको ऐसा कर देता हूँ, पूरा दोनों साइड से पूरा टेबल कवर करना है और टारगेट है हमारे ये, यहाँ पहुँचना है। यहाँ क्या होगा, यहाँ पूरा टेबल का समेशन हो जाएगा, ठीक है। तो हम मान लेते हैं यहीं से मूवमेंट करना स्टार्ट करते हैं, तो हमारे पास दो ऑप्शंस रहता है, या तो हम पहले यहाँ आ जाते हैं बाद में यहाँ जाओ, तो अभी आप यहाँ पहुँच जाओगे, या दूसरा ऑप्शन ये रहेगा पहले यहाँ आ जाओ बाद में यहाँ जाओ, ठीक है, तो अभी ये हो जाएगा। तो ऐसे सिमिलर वे से वन डायरेक्शन मूवमेंट करेंगे, फिर अनदर डायरेक्शन। तो जो वन डायरेक्शन मूवमेंट करेंगे तो उसमें एक वेरिएबल ही मूव करेगा। कैसे, फिर से यहाँ टेबल में देखो, मान लेते हैं हम यहाँ से वर्टिकल वर्टिकल डायमेंशन चूज कर रहे हैं, यानी कि डाउनवर्ड मूवमेंट कर रहे हैं, ध्यान से देखना। तो यहाँ से फिर यहाँ आएँगे, फिर यहाँ आएँगे, फिर यहाँ आएँगे, समझ रहे हैं आप। तो यहाँ आप देख सकते हो एक्स जीरो की वैल्यू फिक्स होगी। आप यहाँ हो, यहाँ हो, यहाँ हो, कहीं भी जाओ, एक्स जीरो की वैल्यू फिक्स है। बदलेगा कौन, जस्ट वाई। वाई की वैल्यू वाई जीरो है तो आप यहाँ है, वाई वन है तो आप यहाँ है, वाई टू है तो आप यहाँ है, समझ रहे हो। तो यहाँ वाई है वो मूवेबल है, बट एक्स है वो फिक्स है, और जो फिक्स है उसको हम बोलते हैं मार्जिनल, ठीक है। तो हम अगर ऐसे जा रहे हैं तो उसको मार्जिनल ऑफ एक्स जीरो बोलेंगे, अगर हम ऐसे जा रहे हैं यहाँ से तो उसको मार्जिनल ऑफ एक्स वन बोलेंगे, और अगर हम यहाँ जा रहे हैं तो उसको मार्जिनल ऑफ एक्स टू बोलेंगे, और यहाँ से यहाँ जा रहे हैं तो ये हो जाएगा हमारा मार्जिनल ऑफ एक्स थ्री, ठीक है। बट जरूरी नहीं है हम ऐसे ही मूवमेंट करें। अगर मान लो हम ऐसे मूवमेंट कर रहे हैं तो फिर क्या होगा, बता सकता है कोई? सो हम यहाँ से फिर यहाँ जाएँगे, फिर यहाँ जाएँगे, फिर यहाँ जाएँगे, फिर यहाँ, तो यहाँ हमारा y fix रहेगा और x बदलता रहेगा, तो इसको हम क्या बोलेंगे, यस, मार्जिनल ऑफ y, ठीक है। सो यहाँ मिलेंगे मार्जिनल ऑफ वाई जीरो, यहाँ से अगर यहाँ जा रहे हैं तो मार्जिनल ऑफ वाई वन, और यहाँ से यहाँ जा रहे हो तो मार्जिनल ऑफ वाई टू, ठीक है। तो मार्जिनल का बेसिक मतलब हम ये भी निकाल सकते हैं कि वो है बट हम यूज नहीं करेंगे, मार्जिनल ऑफ एक्स ज़ीरो का मतलब क्या हुआ कि एक्स की और भी बहुत सारी वैल्यू है, बट वो हम सब यूज़ नहीं करेंगे, फिक्स्ड वैल्यू जो है वही यूज़ करेंगे और वाई सब यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो हमारे पास दो वेरिएबल है, दो वेरिएबल में से हम क्या कर रहे हैं, किसी एक को ब्रेक लगा रहे हैं, ब्रेक लगा रहे हैं और दूसरे को फ्री रख देते हैं, है ना। तो इसको अगर ब्रेक लगा रहे तो ये फ्री हो गया हमारा, और अगर इसको ब्रेक लगा रहे तो ये फ्री हो गया। जिसको हम ब्रेक लगा रहे हैं वो है, बट उसको मूव नहीं करने देंगे, है ना। तो इसके लिए हम मार्जिनल वर्ड यूज़ करते हैं। ये, ये पेज में भी आप देख सकते हो, ये जो स्पेस है उसमें हम सेंटेंस नहीं लिखते, है ना, क्योंकि इसको हम बोलते हैं मार्जिन्स। जब हम प्रिंट निकालते हैं तो पेज, पेज सेटअप करते हैं, उसमें भी मार्जिन रखते हैं। मार्जिन का मतलब ब्लैंक स्पेस जिसमें हम प्रिंट नहीं जाने देंगे, ठीक है। तो मार्जिनल का मतलब अनयूज्ड, ठीक है। तो यहाँ एक्स की बहुत सारी वैल्यू है बट बहुत अनयूज्ड पड़ी रहेगी, हम यही यूज़ करेंगे, इसलिए एक्स का मार्जिनल बोलेंगे। सिमिलरली वाई का मार्जिनल भी ऐसे हम समझ सकते हैं। तो I hope कि मार्जिनल क्या है वो सबको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब बात करते हैं कि उसको लिखेंगे कैसे सिंबॉलिकली, ठीक है। तो ऑब्वियसली आपको पता होगा, अब तो क्लियर हो गया, मार्जिनल टू टाइप का होगा। सो मैं मेन हेडिंग दे देता हूँ मार्जिनल, मार्जिनल प्रोबेबिलिटी, ठीक है। अब यहाँ दो वेराइटी है, marginal of x, capital X is equal to small x. इसका मतलब ये होगा एक्स की है तो बहुत सारी वैल्यू, बट हम कोई एक स्मॉल एक्स फिक्स कर देंगे, और एक्स फिक्स कर रहे हैं तो वाई फ्री रहेगा, इसलिए ओवर कैपिटल वाई, ठीक है, बट वाई बदलता रहेगा। ओके, अब जिसको हम फिक्स करेंगे वो यहाँ इंडिकेट करना पड़ेगा सिंबॉलिकली, और एक्स को जनरली हम फर्स्ट वेरिएबल मानते हैं और वाई को सेकंड वेरिएबल मानेंगे, क्योंकि यहाँ जब हम लिखेंगे पेयर में तब ऑलवेज पहला मेंबर हमारा एक्स ही होगा और दूसरा मेंबर हमारा वाई ही होगा। ये फिक्स है, आप वाई आगे और एक्स पीछे नहीं लिख सकते, ठीक है। तो एक्स का मतलब वन, वाई का मतलब टू। तो सिंबॉलिकली हम कैसे लिखते हैं ध्यान से देखना। सो, यस, अगर पहले मैं एफ के फॉर्म में बता रहा हूँ क्योंकि हमारे पास दो नोटेशन है, इसलिए पहले मैं एफ के लिए लिख रहा हूँ। सो एफ, अब ध्यान रहे यहाँ एक्स फिक्स कर रहे हैं तो हम वन लिखेंगे, वन का मतलब पहला वेरिएबल फिक्स कर रहे हैं, ठीक है। और वाई को हम फ्री रखेंगे, इसलिए यहाँ आएगा वाई, और वाई की एक एक वैल्यू कवर करनी पड़ेगी जितनी भी है, ठीक है। एक साथ सारी तो कवर कर नहीं सकते, तो वन बाय वन सारी वैल्यू कवर करनी पड़ेगी। या फिर इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, एफ़ वन वाई जस्ट, ठीक है। और कई बार सफिक्स में वन की जगह एक्स भी लिखते हैं, so F but capital X लिखेंगे और यहाँ स्मॉल वाई लिखेंगे। ये सब इक्विवेलेंट सिंबल है, ठीक है। और अगर प्रोबेबिलिटी के फॉर्म में लिखना है, पी के फॉर्म में, तो फिर हम लिखते हैं probability of capital X is equal to small x. तो है एक्चुअल में दो वेरिएबल, बट हम यहाँ जस्ट एक ही वेरिएबल दिखा रहे हैं, इसका मतलब दूसरा वेरिएबल की सारी वैल्यू कवर करनी होगी, ठीक है। ओके, तो ये तो कर रहे थे हम सिंबल की बात। अब मिलेगा कैसे, ठीक है, तो जस्ट मैं यहाँ ही फॉर्मुलेट कर देता हूँ इसको। यस, तो यहाँ y की सारी वैल्यू कवर करनी है, इसका मतलब एडिशन कर देंगे, ठीक है। यहाँ हम एडिशन करेंगे किस पे, y पे। X की जो भी वैल्यू है वो हमारी फिक्स हो जाएगी। So f of x y में से ये सारा डेटा हमें टेबल में से मिलेगा, बट उसमें से x fix है, ध्यान रहे, जो भी वैल्यू हम फिक्स कर रहे हैं वो x की वैल्यू फिक्स है। Y पे आपको समेशन करना पड़ेगा, y को मूव करना पड़ेगा, ठीक है। तो ऐसे आपको मार्जिनल्स ऑफ x मिल जाएगा। सिमिलरली मार्जिनल ऑफ y क्या होगा, यस मैं यहाँ लिख रहा हूँ, ठीक है। दूसरा part B, marginal of y, so y की कोई ना कोई फिक्स वैल्यू लेनी पड़ेगी और x यहाँ फ्री हो जाता है, इसलिए हम लिखेंगे ओवर x, ठीक है। यहाँ मैं दो कैटेगरी के सिंबल्स लिख रहा हूँ, स्मॉल एंड कैपिटल। स्मॉल का मतलब होता है फिक्स्ड वैल्यू, कैपिटल का मतलब होता है हम चेंज कर सकते हैं, है ना। ग्रुप, कैपिटल एक्स का मतलब है एक्स की कोई भी वैल्यू ले सकते हैं, बट स्मॉल वाई का मतलब है वाई की फिक्स वैल्यू जो भी है, ठीक है, बदल सकते हैं इन शॉर्ट। और यहाँ सारी वैल्यू कवर करनी पड़ेगी, ठीक है। ओके, सिंबॉलिकली अब तो शायद क्लियर हो ही गया होगा। यहाँ हम क्या लिखेंगे, टू, क्योंकि हम y को फिक्स कर रहे हैं, ध्यान से देखना, इसलिए यहाँ एफ टू और x free रहेगा हमारा, या जस्ट इसको एफ टू ऑफ एक्स भी हम बोल सकते हैं, सॉरी, हाँ, ओवर y का मतलब y fix नहीं कर रहे, तो यहाँ f of F one of x ही लिखना पड़ेगा, x की सारी वैल्यू नहीं, एक वैल्यू फिक्स कर रहे हैं, है ना। Y तो फ्री रहेगा, y यहाँ आएगा ही नहीं पिक्चर में, सो थोड़ा चेंज कर देता हूँ, एफ वन ऑफ एक्स ही लिखेंगे, क्योंकि y की वैल्यू फिक्स नहीं हो सकती, सारी वैल्यू कवर करनी है, ठीक है।
यस, अब सही है। सो, यहाँ फॉर्मूला सिंबल में y कहीं दिखेगा ही नहीं, ठीक है। तो x जो भी वैल्यू x की हम फिक्स करना चाहते हैं वो ही यहाँ आएगी, y तो सारी की सारी y की वैल्यू कवर करनी पड़ेगी, जो कि सिंबॉलिकली नहीं दिखेगी, बट जब हम फॉर्मूला लिखेंगे तब दिखेगी, है ना। तो x की वैल्यू फिक्स है, y की वैल्यू सारी कवर करनी होगी। सिमिलरली यहाँ y ही दिखेगा, x कहीं नहीं दिखेगा, x जस्ट फॉर्मूला में दिखेगा, सिंबल में नहीं, इसलिए यहाँ y है ना, और स्मॉल y जो भी हम फिक्स करना चाहते हैं, so f two of y या फिर f of y suffix y of y, ठीक है। और p के फॉर्म में लिखना चाहते हैं तो p of capital Y is equal to small y। तो यहाँ हर जगह y ही दिख रहा है, इसका मतलब y की कोई ना कोई वैल्यू फिक्स करनी है, x की सारी की सारी वैल्यू कवर करनी होगी। तो सिंबल में x नहीं दिखेगा फिर, और फॉर्मूला लिखेंगे तब दिखेगा। तो यहाँ फॉर्मूला में भी हमें समेशन ही करना है प्रोबेबिलिटीज़ का, जो कि हमें टेबल में से मिल जाएगी। बट ध्यान रहे यहाँ मार्जिनल ऑफ y है तो y फिक्स है, x की सारी वैल्यू कवर करनी है, इसलिए समेशन हम x पे रन करेंगे, ठीक है। तो ये है हमारा marginals of x and marginals of y. Okay, अब यहाँ कंटिन्यूअस में क्या होगा, अगेन वेराइटीज तो वही वही है, तो मैं वो रिपीट नहीं कर रहा हूँ, मार्जिनल प्रोबेबिलिटीज। और यहाँ भी अगेन दो ऑप्शन होगा, ठीक है। यहाँ पे इंस्ट्रक्शन है marginal of x over y, marginal of y over x, instruction same है, बट यस फार्मूला बदलेगी, क्योंकि यहाँ हम समेशन तो कर नहीं सकते क्योंकि हमारे पास फाइनाइट वैल्यू ही नहीं है, इनफाइनाइट वैल्यू है।